दशेरा यानि विजया दश्मी केवल एक त्युहार नहीं बल्कि एक कहानी है एक ऐसी कहानी जो हर साल हमें याद दिलाती है कि अच्छाई की रहा पर चलने वाले हमेशा विजई होते हैं इस बार का दशेरा भी हर साल की तरह कुछ खाश है क्योंकि हम इसे नए केवल धार में कुछ सब के रूप में बलकी एक सांस्कतिक महा पर्व के रूप में मनाते आ रहे हैं दशेरा का पर्वे रावन के पुतले के देहन के साथ मनाया जाता है प्रभू श्री राम दुआरा राक्ष़स राज रावन के वद के उपलक्ष में आश्विन महमित श्यरा बनाया जाता है आम तोर पर इस ते उहार को रावन देहन के मार्धियम से मनाया जाता है लेकिन क्या आप जांते हैं कि भारत में कुछ ऐसे जगह भी है जहां रावन दहन नहीं किया जाता यहाँ पर इस जिन रावन की मृत्यु का शोक मना जाता है जी हाँ आईए आज आपको बताते हैं कौन सी जगह है मंदसोर यह जगह है मध्याप्रदेश में जहां मंदसोर को रावन की पत्नी मंदोदरी का माई का माना जाता है यहां रावन का दहन नहीं बलकि उनकी पूजा होती है क्योंकि इस थान ये लोग उन्हें दामाद मानते हैं दूसरी जगा है बैंगलूरू जहां कुछ समुदाय रावन की पूजा करते हैं जहां रावन को ग्यान और शिव के प्रति उनकी भक्ति के कारण आदर दिया जाता है जिससे रावन दहन नहीं किया जाता इसके बाद आता है कांकेर जो कि 36 गड़ में है कांकेर में रावन को विद्वान की रूप में पूजा जाता है यहां लोग रावन के ग्यान को याद क कि शान्ति के लिए प्रात्ना की जाती है वहीं गच्छी रोली जो कि महराष्ट्र में है कोट जड़ जाती लोग खुद को रावन का वंशज मांते हो रावन को अपना पूर्वज मान कर उनकी पूजा करते हैं इसलिए यहां रावन दहन नहीं होता फिर आता है मंदोर जो की हवाले किया नहीं जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस बार का जो रावन का पुटला है पूरी तरह से सामगरी से बनाया गया है हां यह है प्रियावरण की सुरक्षा को ध्यान में रखते वे की गई है ताकि हमारी परंपराएं भी प्रकरति के अनुकूल हो इस वर् मुशेश प्रस्तूति देंगे और हां दश्यरा के मेले में खाने पीने की चीज़े की भरपूर विविदिता देखने को मिलेगी चार्ट फास्ट हूड और मिठाईयों के साथ यह दिवार मनाया जा रहा है दश्यरा केवल रावन के दहन का पर्व नहीं है बलकि यह इस त दश्यरा पर हमें सिर्फ रावन के पुतले का दहन नहीं करना है बलकि हमें अपने अंदर की बुराईयों का भी दहन करना है आईए हम सब मिलकर इस अबसर को एक नई शुरुआत के रूप में मनाए और सकारात्मक्ता के साथ आगे बढ़े फिलहाल के लिए इतना ही फिर म कर दो